Hey guys, what's up, कैसे हैं? आप लोग स्वागत है, आप लोगों का दनीरे जरूरे शोपे और आज हम लोग आपको एक Chartered Accountants नहीं, एक Company Secretary से मिलवाने वाले हैं और Company Secretary Course अगर आप कर रहे हैं या करने के बारे में सोच रहे हैं तो इस पूरे एपिसोड को end तक देखेगा और अगर आप कैसे हैं नहा जी, नहा, welcome to the show, कैसे हैं आप? Sir, thank you so much, first of all, like, it's an honor to be on your show and मैं बहुत बढ़िया हूँ, आप बताये sir, how are you, how about you? Doing great नहा है और इतने सारे AIRs मैंने देखे आपकी प्रोफाल पे, तो CS में तीन स्टेज होती हैं, if I'm not wrong, foundation, or जैसे मारा होता है, foundation, intermediate, and final, I think आपका है, foundation, executive, and professional, right? तो तीनों स्टेज पे आपकी रैंक है, is that true? Yes, it is true, sir, like, लोगों को यह बिलीब नहीं होता था, तो मैंने उन लोगों को माकशिक दिखाई थी, मेरे यूटूब पर, it's true, AIRs मैं क्या बारते हैं, great, तो अपने आपको कैसे इंटर्दूस करना चाहेंगे नहीं, क्या बताना चाहेंगे अपने बारे में, आज ओडियंस So, it's like, I am a normal girl, like, sir, जो एक जिसका ड्रीम था कि उसको लाइफ में कुछ अचीव करना है, so I chose CS as my career, and I cleared out my CS in the year 2020, but then All India rank in all the three stages, उसके बाद, TADA Capital Limited, मैं स्टाटिड मैं इंटर्शिप, I also started my YouTube, during my internship, and उसके बाद, I also started LLB, and internship तो खतम हो गई है, LLB के लास्ट चाह में हूँ, और अभी जॉब कर रही हूँ, क्या बात है, that's amazing, तो सबसे फेला सवाल तो, नेहा, मैं आपसे पूछना चाहूँगा, कि वाई not CA, वाई CS, क्योंकि ऐसा माना जाता है, कि CA जादा famous है, CA में जादा बच्चे आते हैं, और जिस तरह से आपने सारे, तो आपने कभी CA करने व जादा गर्ता तो, इसे ही जादा है, तो बहुत सारे मेरे फिरेंद कर रहे थे, मैं मैं पी सुछा चलो कुछ CA जैसा ही करते है, बट, समहाँ आपकर करते हैं, बलते हैं, कुंडली मेरे CS के साथ, बलते हैं, कुरा थेयरी सबजेक्ट मुझे पसंद है, लौ थे पसंद है, अगर अब देखो के तो सर से का दूरेशन काफी कम है Like मेरे ताइम पर थी यर्ज में यवार्ड शेयर्ज का चुछ ॉजाए लग्दी जल्दी कुछ करना था जिस्में मैं जल्दी जल्दी फिननेशली इंडिप्नेशली बन जण और से कर्स का जो एक controversial मुद्धा मैं आपके साथ उठाना चाहता हूं, कहीं बार इस बात पर controversy हो चुके है, YouTube पर भी हो चुकी है, कि CA बढ़ा है, कि CS बढ़ा है, कि CA में बढ़ा है, कि CS क्या होता है, कम्प्यूटर साइंस कर रहे हो, कोई कोई मजा पर आने के लिए, काउंटर स्ट्राइक कुछ भी बोलते थे, और यहीं एड्वाइस देते हैं, कि तुम यह सब छोड़ो, CA कर लो, CA अच्छा होता है, और हम उनको नादान समझ कर माफ कर देते हैं, कि आपने CS को चूज किया, या CMA को चूज किया, CA को चूज किया है, तीनों ही बहुत बढ़िया, बहुत अमेजिंग कोर्स हैं, और तीनों आपको एक रेपटिट जॉब जो है, वो दिलवा सकते हैं, तो कभी भी ऐसा, किसी को भी देखके, कि तु CS क्यों कर रहा है, या CMA क् नहीं कहना चाहिए, और कोर्स कोई भी बड़ा चोटा नहीं होता, उसे करने वाला कितनी महनत कर रहा है, यह सा वारी बाते जो है, इस पर डिपेंड करती है, ग्रेट, बहुत बढ़े नहीं हाँ, तो I think यह तो हर CS और CMA वाले बच्चे बहुत जहलते हैं, मेरे पास आते ह स्टुडेंट्स भी गलत हैं, इस पार्ट में बच्चे को यह करेंगे या वो करेंगे, तो अब यह बताएं मुझे, अगर मैं CS की जर्नी के बारे मी और बात करूं, तो यह रैंक्स का सिलसिला कैसे जो है, यह बना, और इससे पहले मैं और बैक्ग्राउंड को जाना तो इससे महराश्क्रा से हूँ, और नॉर्मल मैंने like ICSC ऐसा कुछ बोर सिलेक नहीं किया था, नॉर्मल SSC बोर से हूँ, और उसके बाद HSC में मैंने जब एंडरोल किया था, तो वहाँ पे एक प्रोफेसर थे, तो मुझे उनको पूछना थे, मैंने CS सिलेक कर लिया था कि CS करना है, तो एक प्रोफेसर थे, उनको पूछा था कि कोछ अच्छा क्लासिस बता दो, तो उन्होंने एक अच्छा क्लासिस सजेस्ट किया, वहाँ से मेरी CS की जर्नी स्टार्ट हो गए, अब वो प्रोफेसर थे, वो All India Rankles थे जो पहले के, उनसे मिलवाते थे, और मेरे मतलब छोड़ो हमारा नहीं है, हम तो बस पढ़ाय में फोकस करते हैं, मेरा कभी भी ये गोल नहीं रहाता कि मुझे All India Rank लाना है, कभी भी नहीं, यही गोल था कि मुझे अपना 100% देना है, जो भी करूंगी, रिग्रेट नहीं रहना चीए, एक्जाम के बाद, तो उसे तर पर भरोसा हुआ कि शायद पॉसिबल है, अच्छी महनत करेंगे तो कुछ भी हासिल हो सकता है, एक्जेकुटिव में फिर उसे तगड़ी महनत करी और पता था कि एक्जेकुटिव में 1% रिजल्टी आता है, तो क्लियर हो नहीं मुश्कील है, और उसमें पास्ट पीपर सर जो भी था, जो भी हमने सर बोलते थे, जो भी मैं यूट्यूब से माराथॉन्स देखती थी, और सब अप्लाय करती रहती थी, और कभी भी रिजल्ट के बारे में नहीं सोचा था, कि रिजल्ट मुझे ऐसा चाहिए, वैसा चाहिए, कभी नहीं, बस प्रोसेस पर ध्यान द तब कंफाम हो गया कि भाइस, कोई लकवक का खेल नहीं है, महनत का खेल है, तुम जितना महनत करोगे तुमको इतना रिजल्ट मिलने ही वाला है, प्रोफेशन में महनत करी, वैसी लेवल कि एक बार आपको आइडिया आ जाता है, कि अच्छा ये सब करेंगे, तो क्लियर हो अच्छा जाता है, कि लड़कियों से कोशन नहीं पूछना चाहिए, तो किस एज में, किस एज में ये सब आपने कर लिया, 2020 अपकी क्या एज थी जब आपने पना CS क्लियर कर लिया था, सर मतलब मैं 20 years की थी, जब मेरा हो गया था, सब कुछ, वाओ, 20 साल के उमर में आपने देश के एक बहुत amazing course को जो है, वो complete करके रख दिया था, और 20 साल के उमर में लोगों की actually में graduation complete नहीं होथी, if I'm not wrong, सब मेरा भी नहीं हुआ था, graduation complete, मेरा पर पहले CS क्लियर हो गया था, उसके बाद graduation complete हुई, अब आप मुझे ही बताओ, टाटा capital, ये कैसे हुआ, और उस समय अब कितनी age के थे जब आप टाटा capital में गए, क्योंकि मैं age बाबा इसलिए पूछा हुआ हुआ कि हम ना हमेशा सोचतेंगे नहीं भाई ये तो 30 साल की उमर में प्रोफेशनल बनेगा, 25 साल की उमर में प्रोफेशनल बनेगा, तो टाटा capital कैसे हुआ और टाटा capital में आप जब गई अपकी age क्या थी उस सबाए? तब हम तभी 20 थी जब में टाटा capital में गई लग जब मेरा रिजल अनाउंस अथा था फैब में मार्च में आ गया तो में अगए तो 25 फैब को रिजल अनाउंस होता है उसके बाद मैं EDP अगेर हमार जो ट्रेनिंग हो तो कर रही थी सैड बैसे इंटर्व्यू दे एघ ए त जो है उसमें मेरा फिक्स हो गया था इंटर्व्यू के साथ सब और उसका जॉइनिंग था तब ही लोगडाउं डिक्लार कर दिया तो मेरा पर पॉसिबल नहीं हो पाया उसके बाद में नहीं जगह पर ट्राय किया दुस्तों से कनेक्शन्स निकाले और अब जाके मुझे एक Tata Capital Company मिली इन बिवें बहुत सारी कंपनी थी सर बट उनका मैच नियो रहा था मेरा मैच नियो रहा था पुछ नहीं कुछ नहीं कुछ इसूस आरे थे ताटा Capital ऐसा था कि मुझे ताटा तो ड्रीम कंपनी थी कि एक ताटा मेरा काम करना है और 20 अग सब्टेंबर में में मेर बहुत गाइब सब्सक्राइब सब्सक्राइब सेटा था बहुत गए तो डर्या था परी थी तो वो एक गड़ था था फेंबर में में टाटा Capital सार्ट करा एंड वन फ बेस्ट एक्सपिरेंस था वो इतनी एथिकल कंपनी आ है वो की मैने अब तक मेरा मेरे लाइफ में अभ CS की इंटर्शिप कितने पीरिड की होती है? मेरे टाइम पे, sir, it was 12 months, but अब भी वो 2 years की हो चुकी है. अच्छा? हाँ, sir. मैं एक कोशन और पूछना चाहूंगा, थोड़ा सा अन प्रोफेशनल कोशन है, बट मैं जानना चाता हूं, ताकि हम लोगों की बात पहुचा पाएं. तो इस तरह की इंटर्शिप में क्या स्टाइपेंड मिलती है, निया? हाँ, तो sir, बहुत वेरी करता है, अगर आप एक firm में जाते हो, तो 5,000, 8,000, 10,000, ठीक है? और अगर आप एक लिस्टेड कंपनी में जाते हो, तो 15,000 मिनिमम है जो आपको मिलेगी, जो 25,000, 30,000 तक जाती है, स्टाइफेंड, तो 15,000 तो मिनिमम है एक लिस्टेड कंपनी में, वो लोग देते ही है, अगर मैं नाम भी लूँ, तो Reliance Industries है, जो 25,000 स्टाइफेंड देती है, इस ITC होगा, इन फोसेस होगा, यह लोग बहुत अच्छा स्टाइफेंड देते हैं, और वहाँ पर क्या रोल रहता है आपका, अगर अज़ा इंटर्न, आपसे क्या expectation रखते हैं, और आपने क्या काम किया, अगर थोड़ा साथ वह आप बताएंगे, तो उससे भी बहुत साथ students को जानने को मिलेगा, कि कई लोग तो यह भी जानना चाहते हैं, कि CS करते ही क्या है, क्योंकि CS अभी बहुत कम है, तो उनको, इस question से मैं यह पता करना चाहता हूँ, कि as a intern, as a CS intern, आपका महां पर क्या रूल था? तो सब फर्स्ट फॉल, यह बहुत अच्छी बात है कि जो employer होते हैं हमारे, वो हमसे कुछ भी expect नहीं करते हैं, क्योंकि हम, उन्हें पता होता है, हमें एक fresher है, हमें zero knowledge है, zero practical experience है, तो वो हमें सिखाते हैं, कि तुम्हें ऐसा करना है, वैसा करना है, तो मैंने मेरे इंटर्णशिप के टाइम पर, वो completely work from home था, तो इतना मुझे प्रैक्टिकल एक्पोजर नहीं मिला, बट जितना भी मिला, मुझे बहुत कुछ सीखने मिला, तो जितना है, बॉर्ण फाषण पिर अंपर्टंशि नहीं मिला, लुज भुपट अज फॉपर्टंशिप करना है, पिर भरीज फर्म फाइलिंग होते हैं, वो हमें करने पदे हैं, तो as a trainee मुझे यह डिखने मिला, अभी मैं एंप्लोई हूं, तो यह सब तो like बहुत easy लगता है but training के time पे आपको बहुत अच्छे से सीखना पड़ता है यह सब like it's a route for you एक CS का route होता है drafting करना, communication करना वो सब आपको training period में सीखने मलता है अच्छा एक बात जो बताईए कि अभी आप कहां पे job कर रहे हैं तो यह सब्सक्राइब अभी आपको अब अब एक और organization के साथ वो काम कर रहे हैं यहां पे एक बहुत important बात है और I don't know मैं इसको sweetly कैसे पूछूं तो मैं rudely पूछ लेता हूँ लोग भाग ऐसा बोलते हैं कि CS को नो salary कम मिलती है कि CS की salary actually में market में कोई value नहीं है I'm really sorry में words यूज कर रहा हूँ बट मैं लोगों की बात आप तक बचाने की कोशिश कर रहा हूँ मुझे लगता है कि आप दो साल से इंडस्ट्री में बिल्कुल फ्रेशर हैं आप दो साल अपने बिल्कुल कम्पनी के साथ कॉमिनिकेशन किया है नेगोशेशन किया है तो मैं आज फर्स्ट हैं जानना चाता हूँ क्या CS जो CS है उनको salary अच्छी मिलती है या नहीं मिलती है मार्केट में बच्चों को पहुचा आनी है कि CS में क्या demand है मार्केट में क्या demand है तो फर्स्ट फॉल सर डिपेंड करते हैं तो बिल्कुल मतलब का नहीं है उसमें तो डेफिनिटली कुछ भी salary मिलती बट अगर अच्छे कंपनी पब्लिक कंपनी इस्टेट कंपनी में जाए तो बहुत अच्छी salary मिलती है मैं मैं मिनिम्म फ्रेशर salary का आपको रेंज बताओ मिनिमम तो 6-7 लाख पर रेनम आपको मिल जाती है उससे उपर आप अच्छे कर सकते हो डेफिनिटली कर सकते हो आपके परस्टेट पर कंपनी के यू नो रूलस और रेगुलेशन पर डिपेंड करता है लाख में जो एक बहुत अच्छे कंपनी में है उसका 10 लाग पर रेनम फ्रेशर है सेलरी है वो फ्रेशर है मेरे साथ ही हुआ था बट वो एक अच्छे लिस्टिट कंपनी में गया था तो इट कंप्लीटली डिपेंड्स आप कौन से कंपनी में जा रहें मारकेट में डिपार तो बहुत है अगर आप जॉब नी करना साथ है तो अप्रैक्टिस कर सकते हो एना बहुत ऑप्शिंग कर सकते हो तो अगर आप सीय करते हो तो सीय में भी ऐसा देखो मैं सीय की फील्ड की बारे मता सकता हूँ CA में भी ऐसा है कि आपको कम salary वाली jobs मिलेंगे आपको एक average salary वाली job मिलेगी और आपको बहुत अच्छी salary वाली भी job मिलेगी तो I think ये message हमारा बिल्कुल clear है कि बिल्कुल भी कोई ऐसे ना बोले कि CS को job नहीं मिलती या CS की salaries कम है CS की market में demand नहीं है अगर आपके पास वो skill है जो सामने वाले market वाले को चाहिए तो I think आपकी demand definitely है यहाँ पर एक सवाल पूछना चाहता हूँ क्योंकि हम skills के बारें बात करें तो अगला question एक student का ही आ सकता है कि नहीं हम मुझे यह बताईए कि किस तरह के skills बनाएं हम लोग किस तरह के skills develop करें तो during these three years यह जो तीन साल वो पढ़ाई करता रहता है उस समय वो किस तरह के skills acquire करें आपने बता है वो दो साल की अब training भी हो गई है तो उसमें किस तरह के skills acquire करें तो let's talk about skills आपको क्या लगता है कि क्योंकि अब आपने दो employers देख ली है एक Tata Capital जैसी company देख लिए आप एक और public company में काम कर रहे है तो यह company's किन skills को value करती है क्या चाह रही है यह तो sir सबसे पहले तो जब आप पढ़ाई करते हो तीन साल का आपका duration होता है तभी तो I would emphasize कि आप पढ़ाई पे ही focus करो एक बाद CS clear हो जाओ फिर internship में आपको मौका मिलता है अपने skills को develop करने का तब आप लोग एक अच्छा सा computer जो skill होता है, course होता है उसको join कर लेना क्योंकि being a CS आपको जो Microsoft Word हो गया PDF हो गया you know adopt यह सब बहुत बहुत अच्छे ते use करना आना चाहिए यह बहुत important है यह मुझे किसने नहीं कहा था मुझे फिर बहुत प्रॉब्लम होई थी तो यह computer skills आने चाहिए second is communication skills क्योंकि हम जो होता है mediator होते है between government regulators and the company तो हमें दोनों के साथ communication करना आना चाहिए हम like direct access है हमको board of directors के साथ तो हम हमारी जितनी अच्छी impression बनाएंगे जितना अच्छी से बात करेंगे board of directors के साथ उतनी अच्छी company की रपो बढ़ेगी तो if you know how to speak you know एकतम convincing tone के साथ अगर आप बात कर रहे हो तो वो बहुत important है तो communication skills डेवलप उने चाहिए and third मैं बोलूंगी कि आपको versatile ना पड़ेगा क्योंकि आप different लोगों के साथ बात करने वालों different department के साथ deal करने वालों हर एक department आपके पार्श आने वाला है कि रहे यार हमको BR चाहिए हमको यह चाहिए वो चाहिए तो you should be versatile in handling all the things Guys इसने पहरे आप लोग आगे बड़े में आप लोगों के बात बताना चाहते हूँ अगर आप लोग भी अपने communication skills सुधार ना चाहते हैं आप लोग भी सीखना चाहते है Excel, Power BI और बहुत सारे और ऐसे software's जो आपकी life में आपको बहुत काम आने वाले हैं तो आप लोग हमारी websites check out कर सकते हैं www.skill91.com and www.thinkingbridge.in इन दोनों ही websites पे आपको ऐसे courses मिलेंगे जो आपकी professional development करने में आपकी बहुत मदद करेंगे आपकी अच्छी internships, आपकी अच्छी jobs और आपके career की growth में आपकी बहुत ज़ादा मदद करेंगे So do check out skill91.com and thinkingbridge.in and yes, इन website पे जो भी courses है उनके prices बहुत कम है लेकिन हम लोग हमेशा आप लोगों को कुछ ना कुछ special offers देते रहते हैं तो जो भी इस समय code चल रहा होगा वो आपको screen पे दिख जाएगा उस code को आप check out कर समय use कर सकते हैं और आपको extra discounts भी मिल जाएंगे यह बड़ी एक दुख की बात है और इस CS, CS, CA में तीनों भी बड़ी दुख की बात है कि हमें आज भी student को समझाना पड़ रहा है कि computer चलाना सीख लो Word सीख लो, Excel सीख लो, PowerPoint सीख लो या जैसे आपने बताए कि Adobe के कुछ PDF softwares वगरा सीख लो अगर मैं आपसे बुलूँ कि कुछ softwares के अगर आप नाम बता है जो आप डेली बेसिस पे यूज़ कर रहे हैं as a company secretary, तो वो क्या softwares होंगे सबसे पहले तो Adobe, Adobe daily basis पे यूज़ होता है, उसके बगाएर हमारा काम नहीं चलता, क्योंकि ROC के जो forms है जो होगा नहीं, तो आपसे है यूज़ होगा है भी वर्डब भी होता है, थे बहुत थाज़ बिए होगा देली उसकर कर तैंगा और यूज़ कि मुझट तो नहीं परें बड़ एक और हम ऊचैव कर नीच्प्साइट है हमारे daily का use होता है उसमें उसमें day-to-day use होता है जिसमें बहुत सारे features है बहुत सारा information है वो कहां से निकालना है, क्या करना है MCA website अच्छे भी use करना आना चाहिए यह बहुत important मलब आपको PDF के साथ खेलना बड़े अच्छी तरह से आना चाहिए आपको word बड़े अच्छी तरह से आना चाहिए और आपको MCA website के थोरो knowledge हो, कि आपको कोई भी data किसी company कर निकालना हो, या आपको कोई forms file करने हो, forms download करने हो, utility download करने हो, तो वो आप कर पाए, राइट? रो, येस है आपने जिससे Tata Capital जॉइन किया तो आपका option होगा, कि यार मैं firm भी जॉइन कर सकती थी, राइट को CS firm भी जॉइन कर सकती, तो आप क्या सजेस्ट करेंगे CS students को firm जॉइन करें, या इस तरह से कोई listed company को जॉइन करें sir मेरा ना हमेशा से listed company का mindset था, like मुझे कभी भी नहीं जाना है, क्योंकि firm में क्या होता है, I am not degrading anyone, but firm ऐसा होता है, कि monotonous काम करवाता है, तो उमसे कम pay में, तो पैसा भी कम है, काम भी ज्याता है, तो कुछ मतलब नहीं बनता, फॉर्म में जाके काम करने से, अगर कोई अच्छी का से करना है, पर कुछ अच्छी है, तो वहां जाके तुम काम कर अलग बाते, बद छोटी-मोटी फर्म में जाके, जहां पर करना है, यहीं फईल करना है, वहीं सब करना है, उदर मुझे तो काम करना ही नहीं था, तो सबसे फहलेएक मैं लिश्चेट इसलिए चूज करी कि मुझे लिस्टेड कंपणी के कंप्लाइंस सीखने थे लाइक हमारा सेवी का एक मोडियू होता है उसमें पर थीखा था कि इसा करना होता है तो देखा था एक्षोल में कि कैसा होता है जब आप एक लिस्टेड कंपनी में जॉब करते हो तो तो यह नीड कि आपको लिस्टेड कंपनी का एक्सपिरेंस होना चाहिए इसलिए मैंने वो से लिख किया है और सेकंड चीज़ आप एक छोटी से फिर्म में जाओगे तो वो एन्वार्मेंट जो प्रोफेशनल एन्वार्मेंट होता है आपको नहीं मिलता है प्रॉपर क्म्मुनिकेशन स्किल हो प्रॉपर व्यून ट्रेनिंग हो तर्फ एक अच्छा होता है राइट राइट अपके वास क्लियर रीजन्स थे कि मुझे लिस्टेट कंपनी में जाना है और क्यों जाना है आचा, की यूटीव के बारे में बात करते हैं फिर इम आगे की बात करेंगे तो यूटीव कैसे हुआ और यूटीव पे क्या रहा है अच किस तरह का क्वाएग करते हैं इतने उसमें उसमें व्यूज नहीं आते हैं, then I thought that I am CS, let's do CS का ही एक वीडियो बनाते है, so I made CS का एक वीडियो बनाया था, which was very popular, like hit हो गया था, so I thought that let's continue on that, so I continue on that, and I got a good response, and that's why I started that, and that's why I started that, and now the content is that I want to tell you that when I study, it is not difficult, it is not difficult, it is a right way, it is a right technique, and if you follow it, then everything will be done easily, because the kids are scared, that it is tough, so I don't do anything, everything will be done, if you do it, then everything will be done, so that content is related, and I have a little bit of vlogs, in the college office. What a matter, what a matter, what a matter, what are you thinking, because your age is very low, and as a professional, you have achieved something, at the age of 22, you are doing a good job in a good company, you are doing a channel, you are doing a guide, you have ranked on three levels, you have one of the best Indian business houses, you have working experience with Tata Capital, so what are you thinking here, what are you thinking, there was a confusion, what do you do, or do you do, because it doesn't manage, but now I have decided, I have to do a job, and on the side by side, you have to maintain, so for about 5-6 years, you will have to keep this fund, that you have to focus on the job, and grow on the both, and I'm very sure, यह पता चला है कि आप LLB कर रहे हैं? हाँ, कर रहे हूं, लास्ट यह रहा है लास्ट यह रहा है, तो रेगुलर कॉलेज जाते हैं आप LLB के लिए? बिल्कुल नहीं, मतलब कैसे पॉसिबल होगा अगर मैं रेगुलर कॉलेज जाओगी तो बिल्कुल नहीं जाते हैं, तो सिफ एक्जाम देने जाते हूं और अब भी एक्जाम खतम हुए मेरे जस्ट 7 दिसेंबर को तो बस एक्जाम देने जाते हूं और पेपर काफी एजी लगता है क्योंकि अल्रेडी सियस बन चुके है तो 100% सिलिबस वही है, जो CS में था तो अच्छा जिब होता है इतना दा पेइन फील नहीं होता है वो जाकर आपने देना वैसे भी, मैं तो भूल गया था, रैंक होल्डर्स को क्या पेइन फील होना है अच्छा क्यों नहीं है उनके लिए भी बहुत इसलिए हो क्या मैसेश देना चाहिए जो बच्चे क्लस 12 में है, वो CS अगर करना चाह रहे है उनको कैसे क्या मैसेश देना चाहिए तो मैं बस इत्ना बोलुँगे कि कि इसको थियरी ज्यादा पसंद है प्रैक्टिकल से और जिसको लीगल वर्ड एक्स्प्लोर करना है तो CS इस फॉर यू और अगर आप एक बार CS में जा रहे हो तो प्लीज यह माइंडसेट जरूर रखना कि मुझे अभी अपने तीन साल है वो कम्प्लीटली इसमें देना है क स्टार्ट किया है तो अगर आप दे रहे हो तो आगे कि पचास साल आपके सिक्योर होने वाल है तो तीन साल CS आपको करना है और आजकल के जो बच्चे होते ना सर बहुत स्टब्बन होते हैं वो लोग ऐसे किसी के अडवाइस सुनते ही नहीं है जो उनका अच्छा चाहते ह तो अगर किसी की बाते सुननी है उनकी उनकी एडवाइस सुनो और देखो कि वो लोग किस सरीके से क्लियर हुई है जो आप ना करो तो अगर आप प्रोपर्ली पढ़ाई कर रहे हो उनकी एक्स्पिरेंस सीख रहे हो नहीं नॉलेज ले रहे हो तो आप भी सिर्श बहुत ज that one person. Right, क्या बात है, great, thank you very much, thank you very much, Nihak, बहुत बहुत नहीं किया, पहली बार ऐसे किसी CS से बात्चीत हुई है शो पे, अधर्वाइस आरे चार्टर अरे चार्टर गांटेंट से बात्चीत होती है, and actually, मैं चाहता था कि हम CS और CMA, सारी कॉमूनिटी को एक साथ जोड़ें, क्योंकि तीनों ही कोर्सेस बहुत अच्छे हैं, तीनों ही प्रोफेशनल्स बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं, और मुझे लगता है कि इस वीडियो से CS स्टुदेंट्स को तो मोटिवेशन मिलेगी, और वो लोग जो CS करना चाहरे हैं, उनको भी मोटिवेशन मिलेगी, और CA वालों का भी, जो कहीं बार हमें दिखाए कि कुछ ही स्टुदेंट्स हैं, चाहे एक परसंट ही हैं, कुछ टीचर्स हैं, उनका देखने का नजरिया, इस कोर्स को बदलेगा, और हमें अच्छा मेसस्ज जो है, वो दे पाएंगे, थैंक यू बड़ी मुच निया, थैंक यू, थैंक यू सो मच सरा, यह जो हमारा कॉन्वर्जेशन था, वो बच्चों के यूस्फुल है, और मनी मोर वीडियोस तो गो सर, प्राइंगे, बच्च क्यों और है, थैंक यू सर, जाई. नाएंगे, और मनी मोर वीडियोस प्राइंगे,